Hello everyone, welcome back to my channel. Friends, आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ केक की एक इजी रेसिपी जिसको कि हम बिना ओवन के कढ़ाई में बनाएँगे और खाने में भी ये केक बहुत ही डिलीशियस लगता है। तो केक बनाने के लिए सबसे पहले हम केक टिन को ऑयल से ग्रीस कर लेंगे और केक बनाने के लिए मैं यहाँ पर ले रही हूँ वन कप मैदा। मैंने सारे इंग्रेडिएंट्स को ऑलरेडी साफ़ करके रखा है, ये छना हुआ है। और इसके साथ ही मैं यहाँ पर ले रही हूँ half cup milk powder, one fourth cup मैं ले रही हूँ पाउडर शुगर। इसके साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे दो से तीन चम्मच बटर। बटर की जगह आप इसमें ऑयल का या फिर घी का भी यूज़ कर सकते हैं। और एक चम्मच हम इसमें ऐड करेंगे बेकिंग पाउडर। साथ ही इसमें ऐड करेंगे आधा चम्मच बेकिंग सोडा। अगर आपके पास बेकिंग पाउडर और बेकिंग सोडा ना हो तो आप इसमें एक से डेढ़ चम्मच इनो का भी यूज़ कर सकते हैं। अब इसमें थोड़ा-थोड़ा मिल्क डालते हुए हम इसका एक बैटर बना लेंगे। और इस बैटर को ना बहुत ज़्यादा नहीं फेंटना है, बहुत हल्के हाथों से हम इसको कुछ सेकंड्स के लिए ही मिक्स करें। और एंड में हम अब इसमें डालेंगे एक से डेढ़ चम्मच वनीला एसेंस। अगर आपके पास वनीला एसेंस नहीं है तो आप इसमें आधा चम्मच हरे इलायची का पाउडर डाल सकते हैं, उससे भी अच्छा टेस्ट आएगा। केक का बैटर बिल्कुल बनकर तैयार है। इसे ग्रीस किए हुए केक पैन में ट्रांसफ़र कर लेंगे। और ध्यान रहे केक पैन को पूरा फिल नहीं करना है, क्योंकि जब केक बेक होगा तो ये फूल के ऊपर आएगा। अब केक पैन को हल्का सा टैप कर लेंगे हम, ताकि जो बैटर है वो अच्छे से सेट हो जाए। हम इस केक को बनाने वाले हैं कढ़ाई में, तो कढ़ाई ऑलरेडी गर्म है। केक को प्रीहीटेड कढ़ाई में रख देंगे। 15 से 20 मिनट के लिए हम इस केक को बिल्कुल लो फ्लेम पर बेक करेंगे और बीच में एक बार ज़रूर आप इसको चेक करें। और 15 से 20 मिनट के बाद एक नाइफ़ इंसर्ट करेंगे और चेक करेंगे। केक बनकर बिल्कुल तैयार है। केक पैन को छोड़ने लगा है, साइड से निकलने लगा है ईज़िली। अब हम केक को पूरी तरह से ठंडा होने देंगे और तब हम इसको केक पैन से रिमूव करेंगे। तो अब केक बिल्कुल ठंडा हो चुका है, हम इसको एक प्लेट पर निकाल लेंगे। और हमारा जो केक है वो बनकर बिल्कुल तैयार है। आप इसे अपनी मनपसंद चीज़ों जैसे कि पिस्ते से, आमंड से या चेरी से डेकोरेट कर सकते हैं, या फिर आप इसको टी के साथ ऐसे ही प्लेन भी खा सकते हैं।
तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरे चैनल पर केक की ये रेसिपी पसंद आती हो तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और साथ ही साथ अगर कमेंट करना चाहें तो प्लीज़ कमेंट भी कीजिएगा, मुझे बहुत अच्छा लगेगा अगर आप मुझे कमेंट करके बताएंगे कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। और अगर एडवाइस देना चाहते हो तो आप बिल्कुल आप मुझे कमेंट सेक्शन में एडवाइस भी दे सकते हैं। मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में किसी नई रेसिपी के साथ। आप अपना ख्याल रखिए, पॉजिटिव रहिए एंड खुश रहिए। Thank you, take care and bye bye.